स्रेया का अमन कर जहाए हुआ कि वो केक खाय नहीं तो जब सुबा से उठी तो बो रहे थी ममी केक बना दो तो मैं भी सोची कि चलो केक बना देओ नस्रेया के लिए सुबा से वक्त ने मिला घर का काम सा खाना बियाने का सब कंप्लिट हो गया खाना के साथ सब मैं केक भी कर दी अब केक पक रहा है फ्रेंट्स मैं दिखाती हूँ यह केक मेरा पक रहा है यह देखिए केक बना रही हूँ और केक जो है मेरा बनी चुका है बस थोड़े देर में पक चाएगा और मैं इसे बाहर निकाल लूँगी आज मैंने केक छोटा ही बनाया है क्योंकि अभी फिलाल करनी के दिन चल रहे हैं और फ्रेज में केक रखने के बाद ठंडी हो जाती है तो टेस्ट नहीं लगता है और बाहर जो है खराब हो जाएगी तूकि यह तो होममेट केक है तो फ्रेंट्स आप लोग कमेंट्स वरके जरूर बताइएगा कि मेरा केक आपको कैसा लगा और श्रया के सो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और चुंदे हो झाल